studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, studyiq देख रहे हैं आप और मैं हूं Varun Jauhari. जय हिंद। आज बात करेंगे प्रदीप शर्मा के बारे में। आपने ab tak chhappan ज़रूर देखी होगी और नहीं तो आपने नेटफ्लिक्स की एक और सीरीज़ आई थी, एक फिल्म आई थी जिसका नाम था class of 83। तो ये जो मूवीज़ हैं ये आपने ज़रूर देखी होंगी, नहीं तो इनके बारे में सुना ज़रूर होगा। बताया जाता है कि ये जो मूवीज़ हैं ये इंस्पायर्ड हैं प्रदीप शर्मा की लाइफ से। प्रदीप शर्मा कौन है? एक मुंबई पुलिस के पुलिस अफसर थे जिनका कार्यकाल करीबन 25 सालों तक जो उन्होंने सर्व किया है मुंबई पुलिस में, उसमें 113 एनकाउंटर किए। एक Encounter Specialist जिनको मुंबई डर्टी हैरी के नाम से भी जाना जाता था। लेकिन अचानक से क्या हुआ कि एक जांबाज अफसर जिसने 112, 113 एनकाउंटर करीबन किए, जिसमें टेररिस्ट शामिल, गैंगस्टर्स शामिल थे, जो अंडरवर्ल्ड डॉन है वो शामिल थे, लेकिन इसके बाद उन्हें उम्र कैद की सज़ा हो जाती है। तो ये आखिर ऐसा कैसे हुआ था, ये क्या मामला था जिसमें उन्हें उम्र कैद की सज़ा हुई है, आखिर क्या है lakhan bhaiya fake encounter case, ये भी आपको बताने वाले हैं। साथ ही साथ में ये भी बताएंगे कि उन पर ऐसे आरोप क्यों लगे कि उनके अंडरवर्ल्ड डॉन के साथ में करीबी संबंध थे, आईबी को ऐसी क्या खुफिया जानकारियाँ मिली थी, ये सब कुछ आज आपको बताने वाले हैं। और साथ में ये भी बताएंगे कि अपने जजमेंट में बॉम्बे हाईकोर्ट ने इस टर्म का यूज़ क्यों किया था कि trigger happy cops, ये भी आपको पता चलने वाला है। शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। साथ में आपको ये बता दें कि इस वीडियो के एंड में आपके जो सवाल रहे हैं पिछले एपिसोड से, एपिसोड के कमेंट्स में, उनके बारे में भी बात करेंगे। साथ में जो आपके पर्सनल मैसेजेस आते हैं उनके बारे में भी आपके जवाब आपको मिलेंगे। इस वीडियो के बाद में भी आप अपने जो कमेंट सेक्शन में अपने जाके सवाल जो हैं, आपके क्वेरीज हैं, वो हमसे पूछ सकते हैं। हम आपको अगले एपिसोड में उनके जवाब ज़रूर देंगे। शुरुआत करते हैं आज के इस एपिसोड की। तो शुरुआत होती है 1961 से। 1961 में प्रदीप शर्मा का जन्म होता है उत्तर प्रदेश के आगरा के खंदौली में। खंदौली में जन्म हुआ और इसके बाद उनका जो घर था वो बाद में जो उनका घर बना वो बनाया जाता है लता कुंज के अंदर, आगरा के अंदर ही। जो पिता थे आरपी शर्मा, वो पहले ग्वालियर में, मध्य प्रदेश के ग्वालियर में रेलवे टीटी का काम करते थे, रेलवे टीटी हुआ करते थे। बाद में उन्होंने महाराष्ट्र के धुले में यहाँ पे एक डिग्री कॉलेज में अंग्रेज़ी के प्रोफेसर के तौर पर काम करना शुरू किया, वहाँ पे अपनी जॉब ज्वाइन की। और प्रदीप शर्मा जो थे इस बीच में उनकी शुरुआती पढ़ाई जो थी वो क्योंकि पहले मथुरा से हुई क्लास सिक्स तक, छठी क्लास तक मथुरा से पढ़ते हैं, अपने मामा के यहाँ रहकर वो पढ़ते थे, ऐसा बताया जाता है सामने। और इस बीच में क्योंकि पिता जो थे वो महाराष्ट्र पहुंच चुके थे, वहाँ पे प्रोफेसर का उनकी जॉब हो चुकी थी, तो इसके बाद प्रदीप शर्मा भी महाराष्ट्र शिफ्ट हो जाते हैं और बाद में उनकी जो आगे की पढ़ाई थी वो भी वहीं से होने लगती है। इसके बाद साल 1983 आता है और अपनी एमएससी कंप्लीट करने के बाद Pradeep Sharma state police service में भर्ती हो जाते हैं। मुंबई पुलिस में उन्हें बतौर सब इंस्पेक्टर भर्ती कर लिया जाता है।
अब आप ये देखिए कि ये जो बैच था 1983 मुंबई पुलिस का, ये जो स्टेट पुलिस सर्विस का बैच था, इस बैच के बारे में बताते हैं कि इसने मुंबई को बहुत जाबाज अफसर दिए, जिनमें विजय सालस्कर, जिनको जो वीरगति को प्राप्त हुए थे 26/11 हमले के बीच में, जब टेररिस्ट ने आतंकी हमला किया था मुंबई पर, तो विजय सालस्कर जो थे वो भी इसी बैच से थे। प्रफुल्ल भोसले, रविंद्र आंग्रे और विनायक सावदे, तो ये सारे जो टॉप Encounter Specialist रहे हैं मुंबई के अंडरवर्ल्ड को, जिन्होंने ख़त्म भी किया है, ये सभी इस बैच से ही निकले थे। तो अब यहाँ पे जब नौकरी की शुरुआत होती है तो सबसे पहले थाना जो मिला था उन्हें प्रदीप शर्मा को, वो था माहिम। माहिम पुलिस स्टेशन मिलता है। उसके बाद में उनको जुहू पुलिस स्टेशन भी शिफ्ट किया जाता है। एक तेज़ तर्रार अफसर की छवि उनकी शुरुआत में बनती है। इसके बाद ये भी बताया जाता है कि जो आतंकी थे, जो अपराधी थे, उनके बीच में दहशत इतनी ज़्यादा थी प्रदीप शर्मा की कि वो आतंकी जो थे अपना एरिया छोड़ देते थे जहाँ पे वो लोग क्राइम करते थे। एक ऑर्गेनाइज क्राइम जो था उसको ही मिटाने में इनका बड़ा रोल रहा था। लेकिन इसी के साथ इन्हें जब ये अपने तरक्की करने लगते हैं अपने इस पुलिस सर्विसिंग में, तो साथ में इनको अब सीनियर इंस्पेक्टर बना दिया जाता है क्राइम इंटेलिजेंस यूनिट CIU का मुंबई पुलिस की। तो मुंबई पुलिस की क्राइम इंटेलिजेंस यूनिट का यहाँ पे इनको सीनियर इंस्पेक्टर बनाया जाता है। 1999 वो साल था जब प्रदीप शर्मा ने यही इसी पोस्ट पर रहते हुए CIU के जब वो पुलिस इंस्पेक्टर थे, सीनियर पुलिस इंस्पेक्टर, उन्होंने छोटा राजन गैंग का एक गुर्गा छोटा राजन का हुआ करता था, एक बहुत ही क्लोज एड छोटा राजन का, विन, आ, विनोद माटकर। तो विनोद माटकर ये जो था इसको सिलेक्ट किया गया था छोटा राजन गैंग के द्वारा पाकिस्तान में जाके दाऊद इब्राहिम को ख़त्म करने के लिए, अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम को ख़त्म करने के लिए। लेकिन ऐसा बताया जाता है कि 1999 में ये जो टीम थी मुंबई पुलिस की, जिसको लीड कर रहे थे प्रदीप शर्मा, इन्होंने यहाँ पे विनोद माटकर का एनकाउंटर भी किया। वो इसके बाद पहली बार ये था जब उन्हें, क्योंकि इस समय तक दर्जनों एनकाउंटर उनके नाम पर हो चुके थे और बाकी जो अफसर थे उस टीम के उनके नाम पर भी कई सारे एनकाउंटर थे, लेकिन उनमें सबसे आगे चलते थे प्रदीप शर्मा। और इसी के एनकाउंटर के बाद प्रदीप शर्मा को नाम दिया गया था, जिससे वो फेमस हो गए थे कि Encounter Specialist प्रदीप शर्मा। अब यहाँ पे क्या होता है कि जब इन्होंने माटकर का एनकाउंटर किया, उसके बाद में कई अलग-अलग बड़े-बड़े इनामी गैंगस्टर्स आए, जिसमें परवेज़ सिद्दीकी, रफ़ीक डब्बावाला, तो ये सारे गैंगस्टर थे, इनका एनकाउंटर ये इन्होंने किया। और 2003 की बात बताई जाती है जब ये अंधेरी जो पुलिस स्टेशन था वहाँ पे जो क्राइम इंटेलिजेंस यूनिट थी CIU, तो अंधेरी में जब ये पोस्टेड थे तब उन्होंने एलिमिनेट किया था, तब उन्होंने मारा था इन टेररिस्ट को जो कि लश्कर तैयबा से आते थे। लश्कर तैयबा के तीन ऐसे टेररिस्ट थे जो कि मुंबई को दहलाने की प्लानिंग कर रहे थे। गोरेगांव में ये एनकाउंटर होता है और इसमें से दो टेररिस्ट ऐसे थे जो कि पाकिस्तानी थे, एक का नाम था अबू सुल्तान, एक का नाम था अबू अनवर। तो ये दोनों टेररिस्ट भी इसमें शामिल थे। तीन टेररिस्ट यहाँ पे इन्होंने मार गिराए।
सेम ईयर में, इसी साल में, ये जो प्रदीप शर्मा थे, इन्होंने डी कंपनी के एक गैंगस्टर, एक बहुत ही एक तरह से उसको कहा जाता है खूंखार शार्प शूटर हुआ करता था, सादिक कालिया, उसको भी यहाँ पे मार गिराया था, उसका भी एनकाउंटर किया था। ये सादिक कालिया वही है, अगर आपने हमारे पुराने एपिसोड्स देखे हैं आपको पता होगा, गुलशन कुमार का जो मर्डर हुआ था, म्यूज़िक बैरॉन गुलशन कुमार का, टी सीरीज़ के मालिक जो थे, उनके मर्डर में भी सादिक कालिया का नाम सामने आया था। हमने आपको उसमें ये फैक्ट बताया था। तो ये जो सादिक कालिया था, इसका भी 2003 में यहाँ पे एनकाउंटर कर दिया जाता है। ये जो टीम थी मुंबई पुलिस की, इस टीम के नाम पे उस दौरान तक करीबन 312 क्रिमिनल्स के एनकाउंटर दर्ज थे। तो ये एक ऐसी टीम थी जिन्होंने अपराधियों के दिमाग में अपना एक भय बना दिया था और ये इस तरह से चीज़ें लगातार चल रही थी। लेकिन अब ऐसा हुआ क्या कि एक Encounter Specialist को उम्र कैद हो जाती है। एक ऐसा केस सामने आया जिसमें उनके ऊपर तमाम तरह के आरोप लगने लगे और उसी के बाद शायद प्रदीप शर्मा का जो एक आ, समय था, एक गलत समय, ख़राब समय, जिसकी वजह से वो इन चीज़ों में घुलते चले गए, उन चीज़ों के साथ मिलते चले गए, वो शुरू हो चुका था। दोस्तों, इस एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें एक ज़रूरी सूचना। अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, करना चाहते हैं, आपका सपना इस एग्जाम को क्रैक करना, आईएएस आईपीएस बनना, तो एक बार जाके इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर अपने कोर्सेज़ को देखिएगा। studyiq आपके लिए बहुत सारे कोर्सेज़ लेकर आया है और बहुत अच्छे कोर्सेज़ हैं, बेस्ट फैकल्टी के साथ में, बेस्ट स्टडी मटीरियल के साथ में आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। और यहाँ पे बड़ा discount पाने के लिए क्या करना है, VJLIVE कोड लगाना है। ये आपका कोड है, इसको याद रखिएगा। VJLIVE को जैसे ही आप यहाँ पे लगाते हैं या studyiq के किसी भी बैच पर, किसी भी कोर्स पर लगाते हैं VJLIVE को, तो आपको मैक्सिमम discount मिलता है। ये discount पाके आप अपनी तैयारी को मजबूत बना सकते हैं और साथ में एक बड़ा discount भी पा सकते हैं। तो जल्दी से जल्दी जाइए, सारे लिंक्स पर क्लिक कीजिए, अपने डिटेल्स को पढ़िए, अपने कोर्स को परचेस करिए और इस इस कोड को लगाइए, अपनी तैयारी को मजबूत बनाइए। धन्यवाद। तो अब आगे बढ़ते हैं अपने एपिसोड में। हुआ क्या था कि 2006 का वो साल था और 11 नवंबर की तारीख थी। पुलिस की एक टीम ने, मुंबई पुलिस ने एक अपराधी था लखन भैया नाम का, जिसका असली नाम था राम नारायण गुप्ता। राम नारायण गुप्ता को यानी लखन भैया को और उसके साथ में अनिल भेड़ा जो उसका एक क्लोज एसोसिएट हुआ करता था, इन दोनों को नवी मुंबई के वाशी से मुंबई पुलिस की एक टीम ने उठाया और इसके बाद में इस सस्पिशन पे, इस शक पे, आरोप पे उठाया था कि ये दोनों जो हैं वो छोटा राजन गैंग के बहुत करीबी क्लोज एड हैं, बहुत करीबी उस गैंग के मेंबर हुआ करते हैं। इन दोनों को उठाया गया और सेम डे पर, उसी दिन पर, कुछ ही घंटों के बाद की बात बताई जाती है कि जब लखन भैया का जो राम नारायण गुप्ता था उसका यहाँ पे एनकाउंटर कर दिया जाता है। एनकाउंटर में लखन भैया को मार दिया जाता है और ये चीज़ हुई थी वर्सोवा के नाना नानी पार्क में। ये यहाँ पे एनकाउंटर होता है, इसको इस तरह से दिखाया गया था और करीबन पाँच गोलियाँ राम नारायण गुप्ता को यानी लखन भैया को मारी गई थी।
जैसे ये चीज़ होती है, यहाँ से खबरें फैलती हैं कि एक गैंगस्टर था, उसका एनकाउंटर इस तरह से मुंबई पुलिस ने कर दिया है। लेकिन इसी के चार दिन बाद lakhan bhaiya का जो बड़ा भाई था, जिनका नाम था एडवोकेट राम प्रसाद गुप्ता, उन्होंने 15 नवंबर का वो दिन था, चार दिन बाद ही इस एनकाउंटर के, उन्होंने बॉम्बे हाई कोर्ट में अपील की अपनी और उन्होंने ये आरोप लगाया कि ये जो एनकाउंटर हुआ है ये एक फेक एनकाउंटर था, एक फेक एनकाउंटर था और ये सिर्फ एक फेक एनकाउंटर नहीं, ये एक ब्रूटल मर्डर था, उनके भाई का कत्ल किया गया है। इसके साथ ही जब ये अर्जी थी वो कोर्ट में पहुंचती है तो इसके बाद कई एजेंसियां जो थीं वो भी अपने काम पर लग चुकी थीं। उन्होंने भी ये जो टीम थी इनको सर्विलांस पर रखना शुरू कर दिया था और ये जो काम था वो बाकी आगे जाके सामने आता है। किस तरह से आता है कि साल 2008 पे आ जाइए, अगस्त 2008 की बात है जब महाराष्ट्र सरकार ने मुंबई अंडरवर्ल्ड के कुछ अपराधियों के साथ संलिप्तता के चलते, मतलब उनके साथ में संबंधों के चलते प्रदीप शर्मा जो थे Encounter Specialist, उन्हें सर्विस से बर्खास्त कर दिया। ये अगस्त 2008 में हुआ था। अब शर्मा की ये जो प्रदीप शर्मा थे, इनकी ये जो बर्खास्तगी हुई थी, जो इन्हें डिसमिस किया गया था, ये अचानक नहीं हुआ था। दरअसल हुआ क्या था कि दो साल पहले जिस तरह की रिपोर्ट सामने आती है उसमें आपको बता दें कि दो साल पहले आईबी ने, इंटेलिजेंस ब्यूरो ने एक लंबी जांच की शुरुआत की थी और इस जांच में कुछ ऐसे नतीजे सामने आए थे जिसके बाद ये कदम उठाया गया था। जांच में हुआ क्या था कि आईबी जो थी वो दरअसल दाऊद इब्राहिम गैंग का ये जो संबंध है प्रदीप शर्मा के साथ, इसकी जांच कर रही थी। इसके चलते कई सारे फ़ोन टैपिंग की जा रही थी, कई सारे लोगों से पूछताछ की जा रही थी और इन्हीं सब के चलते छोटा शकील जो है दाऊद इब्राहिम का, जिसको राइट हैंड कहा जाता है इस समय पे, उसकी बातचीत की एक रिकॉर्डिंग सामने आती है जिसमें अधिकारियों को, आईबी के अधिकारियों को ये पता चलता है, जब वो शौक रह गए थे कि उन्हें ये पता चला कि छोटा शकील की बातचीत शर्मा से होती है, प्रदीप शर्मा से होती है, वो उसके संपर्क में है। इस तरह की बात यहाँ पे सामने आई। मगर जब ये बात सामने आती है, इसके बाद प्रदीप शर्मा से इसके बारे में पूछा जाता है तो उन्होंने साफ इससे नकार दिया था। इन्होंने कहा कि मैं निर्दोष हूँ और मेरा इसमें कोई भी इस तरह की संलिप्तता मेरी अंडरवर्ल्ड के किसी भी टेररिस्ट के साथ में, किसी भी आतंकवादी के साथ, हाँ ये माफ़ कीजिए गैंगस्टर्स के साथ में नहीं है। इसके बाद उन्होंने छोटा राजन गैंग पर यह आरोप लगाए थे, छोटा राजन के ऊपर खासतौर पर यह आरोप लगाए थे कि उसने उन्हें फंसाया है, ये जो भी हो रहा है ये सब एक रचा हुआ है और ये उन्हें फंसाया जा रहा है यहाँ पे। लेकिन इसके साथ ही आईबी ने क्या किया कि आईबी ने प्रदीप शर्मा पर एक डिटेल्ड डोजियर जो था उसको तैयार किया। इसमें अंडरवर्ल्ड के साथ उनके संपर्क, उनके जो कथित तौर पर एक निकटता थी, जो उनकी करीबियाँ थी, इसके बारे में उनकी बातचीत की कॉल रिकॉर्डिंग्स, उनकी प्रॉपर्टीज़ और उनके इन्वेस्टमेंट जो हैं, इन सब का एक डिटेल विवरण जो था वो पूरा शामिल था। तो ये एक डोजियर यहाँ पे तैयार किया जाता है आईबी के द्वारा। और इसी के बाद जो उस समय के एडिशनल कमिश्नर थे देवेंद्र भारती, उनके क्योंकि अंडर में आता था ये क्राइम ब्रांच जो थी, तो उन्होंने अपनी जांच की और इसके साथ ही ये जो हाई प्रोफाइल एक Encounter Specialist प्रदीप शर्मा थे, इनके बारे में बहुत सी जानकारी ऐसी सामने लाई गई थी, जिन सब जानकारियों को देखते हुए उन्हें अपनी सर्विस से डिसमिस कर दिया गया था अगस्त 2008 में।
अब जब प्रदीप शर्मा को 2008 में डिसमिस किया गया था, इस समय पर कई सारी रिपोर्ट सामने आई थी, कई सारी ऐसी खबरें भी छापी थी बड़े बड़े मीडिया हाउसेज ने, जिसमें से कुछ ये रिपोर्ट्स थी कि इस दौरान प्रदीप शर्मा को सबसे बड़ा खतरा जो है वो अंडरवर्ल्ड डॉन छोटा राजन गैंग से होने वाला है, क्योंकि छोटा राजन की जो एक हिट लिस्ट है उसमें उनका नाम शामिल है। ये चीज़ें सामने आई। साथ में ये भी बताया गया कि छोटा राजन ने कुछ समय पहले ही टाइम्स ऑफ इंडिया को एक इंटरव्यू दिया था, जिसमें उसने कहा था कि प्रदीप शर्मा एक समय पर उसके बहुत करीबी हुआ करते थे। साथ में ये भी बातें सामने आई कि इंटेलिजेंस एजेंसीज़ को यानी आईबी को भी ये छोटा राजन की तरफ से इनपुट्स मिले थे, इन्फॉर्मेशंस मिली थी, इंटेल मिली थी कि प्रदीप शर्मा जो हैं उनके कई ऐसे गैंगस्टर के साथ में लिंक हैं। पहले छोटा राजन के साथ में लिंक थे और बाद में दाऊद के साथ में भी उनके लिंक, छोटा शकील के साथ में उनके लिंक सामने आते हैं। तो ये भी चीज़ें सामने रिपोर्ट्स में छापी गई। बताया ये जाता है कि छोटा राजन जो था वो प्रदीप शर्मा से इस वजह से खफा था, इस वजह से नाराज़ था, क्योंकि कुछ सालों पहले ही, आ, मेरा मानना है 2004 या 2005 का वो साल था जब आ, छोटा राजन की जो वाइफ है, जो उनकी पत्नी है, उनका यहाँ पे एक एक्सटॉर्शन केस में उनसे पूछताछ के लिए उन्हें बुलाया गया था, उन्हें अरेस्ट किया गया था। और छोटा राजन का ये मानना था कि ये सब जो कराया जा रहा है वो प्रदीप शर्मा के कहने पर कराया जा रहा है। तो इस वजह से उसकी नाराज़गी यहाँ पे सामने दिखती है, यहाँ पे आती है सामने, ऐसी रिपोर्ट्स भी सामने आई। फरवरी 2008 में अब ये हुआ क्या, जब उनको डिसमिस भी कर दिया गया था प्रदीप शर्मा को अपनी पोस्ट से, तो फरवरी 2008 में बॉम्बे हाई कोर्ट ने एक मैजिस्ट्रियल इंक्वायरी इसका ऑर्डर दिया था उस फेक एनकाउंटर केस में। अब एक जगह आप ये देखिएगा कि एक तो संलिप्तता अंडरवर्ल्ड गैंगस्टर्स के साथ में एक ये मामला है और दूसरा मामला है लक्ष जो lakhan bhaiya fake encounter case का। तो जो फेक एनकाउंटर केस था उसमें हाई कोर्ट ने एक मजिस्ट्रियल इंक्वायरी जो थी उसका ऑर्डर दिया। आ, उसके बाद में क्या होता है कि बॉम्बे हाई कोर्ट ने सितंबर 2009 में एक एसआईटी को गठित किया, एक एसआईटी फॉर्म की गई, उसको कहा गया कि आप ये जो पूरा केस है इसकी पूरी अच्छी तरह से जांच करिए। एसआईटी ने अपनी जांच शुरू की और 2009 में ही एक एफआईआर फाइल कर दी जाती है हाई कोर्ट के ऑर्डर पर, क्योंकि एसआईटी ने जो जांच की थी उसमें ये सामने आया था और एक चौंका देने वाला तथ्य सामने आया था कि ये जो प्रदीप शर्मा हैं, जो पुलिस अफसर हैं, उनको लखन भैया के एक राइवल ने, उसके एक दुश्मन ने यहाँ पे कुछ पैसे दिए थे, उसके चलते लखन भैया का इस तरह से उसको मारा गया है। तो ये चीज़ यहाँ पे सामने आ जाती है कि लखन भैया का एक राइवल था जिसने सीनियर इंस्पेक्टर प्रदीप शर्मा को कुछ पैसे दिए और ये एसआईटी ने अपनी रिपोर्ट में कहा था, एसआईटी ने इस तरह के आरोप प्रदीप शर्मा के ऊपर लगाए थे और इसी के तहत यहाँ पे 2009 में एक एफआईआर फाइल कर दी जाती है। अब यहाँ तक आप देखिए कि प्रदीप शर्मा ने कई सारी कंट्रोवर्सीज़ को फेस किया, उन्हें डिसमिस भी कर दिया गया था उनकी सर्विस से 2008 में अगस्त में, क्योंकि जो लिंक थे उनके अंडरवर्ल्ड डॉन के साथ में, अंडरवर्ल्ड गैंगस्टर्स के साथ में। लेकिन इसी के बाद मई 2009 की ये बात बताई जाती है जब महाराष्ट्र एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल ने, मैट ने, एमएटी ने यहाँ पे जो महारा ये जो प्रदीप शर्मा थे उनको बहाल कर दिया था एक बार फिर से अपनी सर्विस पर।
लेकिन अब हुआ क्या कि अगला साल आता है 2010, एक जो फे, फेक एनकाउंटर का लखन भैया का जो केस था, लखन भैया के फेक एनकाउंटर का मर्डर का जो केस था, वो एक बार दोबारा खुल जाता है और 2010 में प्रदीप शर्मा को अरेस्ट कर लिया जाता है। एसआईटी जो गठित हुई थी, एसआईटी ने जो प्रूफ्स उसके सामने थे वो पेश किए, उसके बाद में प्रदीप शर्मा को एक बार फिर से अरेस्ट कर लिया जाता है। अब ये जो अरेस्ट हुए, इनको ये बताया गया था कि इनका इन्वॉल्वमेंट है फेक एनकाउंटर में लखन भैया के, और साथ में ये भी बताया गया था कि 8 जनवरी 2010 को ये चीज़ सामने आई कि उनके साथ में 21 लोग और हैं जो इसमें इन्वॉल्व थे और उनको भी अरेस्ट किया जाएगा। इन सभी लोगों को यहाँ पे अरेस्ट किया जाता है और मुंबई के थाने सेंट्रल जेल में इन सभी को डाल दिया जाता है। अब जब 2010 में प्रदीप शर्मा को अरेस्ट कर लिया गया था, साथ में 21 लोगों को और अरेस्ट किया गया था, इसके अगले साल कुछ ऐसा होता है जिसने एक बार फिर से पूरे सिस्टम को सन करके रख दिया था। मार्च 2011 की ये बात बताई जाती है, जो एक अकेला आई विटनेस था lakhan bhaiya fake encounter case में, तो ये जो अकेला आई विटनेस था, जिस जो एक बहुत ही क्लोज एसोसिएट भी था लखन भैया का, राम प्रसाद गुप्ता का, जिसका नाम था अनिल भेड़ा, जो उसके साथ में जिसको उठाया भी गया था मुंबई पुलिस के द्वारा। तो अनिल भेड़ा जो था वो अपने घर से, नवी मुंबई में जो उसका घर था वहाँ से 13 मार्च 2011 को अचानक से गायब हो जाता है, ये लापता हो जाता है यहाँ से। अब जब ये अनिल भेड़ा यहाँ से गायब होता है, और ये आप ये देखिए, ये उस दौरान गायब हुआ था अपने घर से जब कुछ ही दिनों के बाद 18 मार्च को उसको अपना कोर्ट में अपनी जो सुनवाई थी, जो उसकी होने वाली थी वो देनी थी, उसकी सुनवाई होने वाली थी 18 मार्च को, और उसके कुछ ही दिन पहले अपने घर से इसको गायब कर दिया जाता है। अब प्रोसिक्यूशन जो है उन्होंने इस समय ये भी आरोप लगाए थे कि अनिल भेड़ा जो था उसको कई बार उसके जेल जो थे वो भी चेंज किए गए, बदले गए। जो पहले उसको वर्सोवा के डीएन नगर पुलिस स्टेशन में रखा गया था, उसके बाद उसे यहाँ से ले जाके कोल्हापुर जेल है वहाँ पे स्थानांतरित कर दिया गया था और वहाँ से वापस उसको मुंबई लाया गया था और करीबन एक महीने तक उसे हिरासत में भी रखा गया था। ये सब चीज़ें सामने आ रही थी, लेकिन इस बीच में जब ये गायब हुआ अनिल भेड़ा, तो उसकी जो वाइफ थी, जो उनकी पत्नी थी, उन्होंने बॉम्बे हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया। उन्होंने ये कहा, वो हेबियस कॉर्पस जो पिटीशन है उसके साथ में यहाँ पे उन्होंने बॉम्बे हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया और उन्होंने आरोप लगाया था कि उनके पति को अगवा कर लिया गया है, उसका अपहरण कर लिया गया है और ये भी हो सकता है कि उसको मार दिया जाए। ये चीज़ें उन्होंने सामने जब लाई, इसके बाद इन्वेस्टिगेशन शुरू होती है, जांच पड़ताल की जाती है। करीबन दो महीने बाद इस इंसिडेंट के जब वो गायब हुआ किया गया है अनिल भेड़ा को, इसके दो महीने बाद ही जून 2011 में नवी मुंबई पुलिस को एक बॉडी मिलती है। एक बॉडी मिली और बहुत ही ख़राब हालत में वो बॉडी थी। जब डीएनए कराया गया तब ये सामने आता है कि ये बॉडी किसी और की नहीं, ये अनिल भेड़ा था। अनिल भेड़ा की ये बॉडी थी और उनको जब गायब किया गया था, जब उनको लापता वो हो गए थे अपने घर से, उसके करीब दो महीने बाद उनका जो शव था वो यहाँ से बरामद होता है।
तो अब अनिल भेड़ा जो अपनी गवाही देने के लिए जाने वाला था कुछ ही दिनों में, वो सडनली अपने घर से गायब होता है और दो महीने बाद उसका शव मिलता है, यहाँ से बरामद होता है। तो ये जब चीज़ हुई थी, इसके बाद इस केस में और ज़्यादा सुनवाई चलने लगी थी। इसके बाद ये केस और आगे बढ़ा और आगे बढ़ते बढ़ते 2013 आता है। 2013 जुलाई का वो महीना था जब सेशन कोर्ट ने लाइफ टर्म, जो लाइफ सेंटेंस थी, वो यहाँ पे life imprisonment दिया जाता है 21 लोगों को इस केस के अंदर। 21 लोग जिसमें 13 पुलिस वाले शामिल थे। आ, ये बताया गया था कि इन लोगों ने मर्डर किया है एक तरह से लखन भैया का। ये जो फेक एनकाउंटर केस था उसमें ये जो एनकाउंटर है वो असल में मर्डर है, यहाँ पे फर्जी एनकाउंटर का इसको नाम दिया गया। लेकिन इसमें जो मेन एक्यूज जिन्हें बनाया गया था प्रदीप शर्मा, उन्हें यहाँ पे छोड़ दिया गया था कोर्ट के द्वारा। ये कहा गया था कोर्ट के द्वारा कि उनके लिए, उनके खिलाफ हमारे पास में सही एविडेंस नहीं है। एविडेंस ना होने के चलते उनको छोड़ दिया गया। अब ये जो 21 एक्यूज थे जिनको लाइफ टर्म दिया गया था यहाँ पे इस केस के अंदर, इनमें से दो ऐसे थे जिसमें से एक सिविलियन था और एक पुलिस इंस्पेक्टर था जिनकी जेल में ही, कस्टडी में ही डेथ भी हो गई थी। यहाँ अब ये जो केस चलता है, जब प्रदीप शर्मा को छोड़ दिया गया सेशन कोर्ट के द्वारा, तो जो प्रोसिक्यूशन थे और जो विक्टिम के ब्रदर थे, यानी कि लखन भैया का जो भाई जिन्होंने सबसे पहले जाके अर्जी डाली थी, जिन्होंने अपील की थी हाई कोर्ट में, बॉम्बे हाई कोर्ट में, जिनका नाम था एडवोकेट राम प्रसाद गुप्ता, तो इन्होंने क्या किया कि एक बार फिर से फाइल किया अपनी अपील को हाई कोर्ट में। और उन्होंने कहा कि जो प्रदीप शर्मा को छोड़ा गया है ये गलत है, ये एक तरह से एक फ़र्ज़ी मुठभेड़ थी और जो रिकॉर्ड्स बनाए गए थे पुलिस के द्वारा वो भी गलत थे। तो ये चीज़ एक बार जाके फिर से कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाते हैं, इस पर और सुनवाई की मांग करते हैं। लेकिन इसके साथ ही क्योंकि प्रदीप शर्मा को यहाँ पे छोड़ दिया गया था, तो अब इस बीच में जो प्रदीप शर्मा थे, क्योंकि वो अपनी सर्विस से भी बर्खास्त थे, डिसमिस किया गया था, कई सालों तक उनका नाम कहीं पे न्यूज़ में, खबरों में आया नहीं। चार साल निकल जाते हैं यहाँ से, 2017 आ जाता है, प्रदीप शर्मा को एक्विट कर दिया गया था, उनको रिहा कर दिया गया था इस केस में, बाकी इक्कीस लोगों को life imprisonment की सज़ा दे दी गई थी। इस बीच में जो लखन भैया के जो ब्रदर जिसने दोबारा जाके हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया था, वो भी यहाँ पे अपनी लगातार सुनवाई के लिए मांग कर रहे थे। लेकिन यहाँ पे एक और बार प्रदीप शर्मा खबरें बनाते हैं। खबरें किस तरह से बनी थी कि 2017 का वो साल था जब उन्होंने एक बार फिर से मुंबई पुलिस को ज्वाइन किया था। इस बार उन्होंने ज्वाइन किया था as a ACP of Thane police station. यहाँ पे थाने थाने जो है मुंबई का, वहाँ पे जो एंटी एक्सटॉर्शन सेल है उसकी, उसके हेड के तौर पर उन्होंने यहाँ पे ज्वाइन किया था। इस समय आपको बता दें मुंबई पुलिस के जो इस समय कमिश्नर हुआ करते थे वहाँ पे परमवीर सिंह हुआ करते थे, उनका भी बाद में नाम एक केस में सामने आया था। तो ये जो प्रदीप शर्मा थे एक बार फिर से पुलिस फोर्स को ज्वाइन कर चुके थे और इसी के बाद एक बार फिर एक बड़ी सुर्खी जो उन्होंने बनाई थी, जब एक बार ये नाम सामने दोबारा आया कि प्रदीप शर्मा Encounter Specialist ने दोबारा से अपना जो काम था उसको कंटिन्यू किया है। वो इस तरह से हुआ था कि उन्होंने इकबाल कास्कर को अरेस्ट किया था। इकबाल कास्कर वही जो कि दाऊद इब्राहिम का छोटा भाई है। इकबाल कास्कर को एक एक्सटॉर्शन के केस में यहाँ पे अरेस्ट किया उन्होंने।
तो ये भी चीज़ यहाँ पे सामने आई थी। लेकिन ये सब चल ही रहा था कि करीबन दो साल यहाँ से बीतते हैं, एक बार फिर से जो अपनी वो सर्विस में वापस आए थे, उनका अभी रिटायरमेंट जो था एक तरह से बोला जाए जो उनकी सर्विस अभी बाकी थी वो बची हुई थी। लेकिन 2019 जुलाई में जो महाराष्ट्र में असेंबली इलेक्शंस होने वाले थे उसके पहले ही प्रदीप शर्मा ने यहाँ पे अपनी पुलिस की नौकरी से, अपनी सर्विस से रिज़ाइन कर दिया। वो रिज़ाइन कर देते हैं। करीबन 25 साल का अभी तक उनकी जो सर्विस हुई थी उसमें 112 एनकाउंटर उन्होंने किए थे, कई मामले भी उनके नाम पर दर्ज हुए थे, केसेस भी लगे थे। तो अब जब यहाँ पे अपने पुलिस की नौकरी से रिज़ाइन कर चुके थे, इसके बाद उन्होंने इस चुनाव में शिवसेना की तरफ से अपना नॉमिनेशन फाइल किया। नाला सोपारा की वो सीट थी जब उन्होंने महाराष्ट्र असेंबली पोल्स में खड़े हुए यहाँ पे उस सीट से, लेकिन इस चुनाव में वो हार जाते हैं। ये हारे थे बहुजन विकास अघाड़ी के जो कैंडिडेट थे क्षितिज हितेंद्र ठाकुर, उनसे, और भारी मतों से हारे थे। तैंतालीस हज़ार सात सौ उनतीस वोटों से इनकी यहाँ पे हार हो जाती है। अब राजनीतिक पारी भी शुरू हो चुकी थी, एक तरह से पॉलिटिक्स में आ गए थे रिज़ाइन करके अपनी जॉब से, मुंबई पुलिस से, सर्विस से। लेकिन इसके बाद भी एक बार फिर से नाम सामने आता है और उनको अरेस्ट किया जाता है। अब ये कैसे हुआ था ये आपको बताते हैं। तो हुआ ये था कि 2021 का साल आता है, प्रदीप शर्मा को एक बार फिर से अरेस्ट कर लिया जाता है। और इस बार अरेस्ट किया गया था एनआईए के द्वारा, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने प्रदीप शर्मा को अरेस्ट किया। और ये क्यों हुआ था इसके पीछे की आपको थोड़ी कहानी बता दें। 25 फरवरी 2021 का दिन था जब एंटिला के बाहर, एंटिला यानी कि मुकेश अंबानी का जो निवास स्थान है जहाँ पे वो रहते हैं, जो उनका घर है, एंटिला के बाहर एक स्कॉर्पियो गाड़ी खड़ी थी जिसके अंदर कुछ जेलेटिन स्टिक्स मौजूद थी। तो यहाँ पे ये जो इन्वेस्टिगेशन थी ये दी गई थी एनआईए को, और इसको आप अगर पढ़ते हैं, न्यूज़ पढ़ते हैं, अखबार पढ़ते हैं तो आपको पता होगा ये एंटिला थ्रेट केस के नाम से इसको जाना भी जाता है। तो यहाँ पे हुआ ये था कि जब ये गाड़ी थी इसकी तहकीकात की गई, पता लगाया गया कि किसकी गाड़ी है, तो उसके ओनर के बारे में पता चला था जो कि था मनसुख हिरेन नाम का एक शख्स। तो ये जो मनसुख हिरेन था उसकी तहकीकात की जा रही थी, लेकिन 5 मार्च का वो दिन था, 5 मार्च को कुछ ही दिनों के बाद में ये जब गाड़ी मिली है, 5 मार्च को मनसुख हिरेन जो कि थाने का रहने वाला था, उनकी यहाँ पे डेथ हो जाती है, उनका यहाँ पे बॉडी बरामद होती है, तो उनको मार दिया जाता है। अब जब ये चीज़ हुई कि स्कॉर्पियो गाड़ी का जो ओनर था वो उनको मार दिया गया है, ये दोनों मैटर्स जो थे इनको क्लब करके एनआईए को दे दिया गया। इन दोनों मैटर्स को एनआईए ने जांच पड़ताल की और जांच पड़ताल करने के बाद ये जून 2021 का वो महीना था जब प्रदीप शर्मा को एक बार फिर से एनआईए गिरफ्तार कर लेती है। और इस बार क्यों गिरफ्तार किया गया था ये बता के एनआईए ने अपनी चार्जशीट में ये बताया था, अली ये आरोप लगाया था कि एंटीलिया टेरर थ्रेट केस में जो प्रदीप शर्मा हैं उन्होंने वो इन्वॉल्व हैं और उन्होंने ये जो बॉडी है मनसुख हिरेन की उसको डिस्पोज करने में उनका नाम शामिल है। तो ये बात सामने आती है।
सितंबर 2021 में एनआईए ने अपनी एक चार्जशीट भी फाइल की जिसमें 10 लोगों का नाम था, जिसमें जो डिसमिस एक पुलिस अफसर हैं सचिन वाजे, उनका भी नाम था, साथ में एसीपी, ये जो रिटायर एसीपी थे प्रदीप शर्मा, इनका भी नाम था। तो ये अपनी एक चार्जशीट यहाँ पे एनआईए फाइल करता है, लेकिन इसी के साथ बाद में आगे जाके सुप्रीम कोर्ट से प्रदीप शर्मा को बेल मिल जाती है इस केस में। अब यहाँ से एक बार फिर से बेल मिल चुकी थी, कोर्ट ने एक बार फिर से जजमेंट दे दिया था अपना, लेकिन अभी भी आपको पता होना चाहिए जो lakhan bhaiya fake encounter case था वो अभी भी चल रहा था कोर्ट में। और लखन भैया जो राम प्रसाद ये जो गुप्ता हुआ करते थे लखन भैया, इनके जो भाई थे जो एडवोकेट, वो लगातार इसकी सुनवाई वहाँ पे उसके लिए अर्जियाँ डाल रहे थे, अपील कर रहे थे। होता क्या है कि अब 2024 आ जाता है, 3 साल और निकल जाते हैं। 2024 में एक बार फिर ये lakhan bhaiya fake encounter case उठता है, बॉम्बे हाई कोर्ट इसकी सुनवाई करती है और इसके बाद ये इस बार जब सुनवाई की जाती है तो फाइनली एक जजमेंट सामने आता है कि लखन भैया के फर्जी एनकाउंटर मामले में बॉम्बे हाई कोर्ट ने प्रदीप शर्मा को उम्र कैद की सज़ा सुना दिया। ये किस तरह से हुआ था इसके बारे में आपको बताते हैं कि इस मामले में बॉम्बे हाई कोर्ट ने प्रदीप शर्मा को दोषी करार दिया। उन्होंने ये कहा कि जो सेशन कोर्ट का जो निर्णय था कि प्रदीप शर्मा को बरी करने का जो फैसला था वो विकृत और अस्थिर फैसला था। ये बताते हुए यहाँ पे जो न्यायमूर्ति जो जज थी रेवती मोहिते डेरे और न्याय न्यायमूर्ति गौरी गोडसे, तो इनकी जो बेंच थी उन्होंने यहाँ पे आ, बाकी जो पुलिसकर्मी थे उनको उनकी सज़ा को बरकरार रखा जो कि सेशन कोर्ट का डिसीजन था, और साथ में यहाँ पे प्रदीप शर्मा को एक सीनियर जो इंस्पेक्टर हुआ करते थे मुंबई पुलिस के, उनको 3 हफ्ते के अंदर अपना आत्मसमर्पण करने के लिए आदेश दिया। अपने 867 पेजेस के जजमेंट में यहाँ पे फैसले में अदालत ने यह कहा था बॉम्बे हाई कोर्ट ने कि लखन भैया को पुलिस ने, जिसमें पुलिस को उन्होंने हाई कोर्ट ने इस तरह से एक टर्म यूज़ किया था trigger happy cops, ये टर्म यूज़ किया जाता है ऐसे पुलिस ऑफिसर्स को डिस्क्राइब करने के लिए जो कि बहुत ज़्यादा वायलेंट होते हैं, जिन जो इस तरह से एक्यूज़ की तरफ बहुत हिंसक रवैया अपनाते हैं, तो ऐसे ऑफिसर्स को बोला जाता है trigger happy cops. तो यहाँ पे हाई कोर्ट ने ये कहा कि ये जो trigger happy cops हैं, ये जो पुलिस हैं, इन्होंने लखन भैया को यहाँ पे मार दिया था और इसके साथ इसे इस तरह से दिखाया गया था कि एक वास्तविक मुठभेड़ थी, मतलब ये एक एनकाउंटर था जिसको किया गया है कि लखन भैया के साथ में उसने गोलियां चलाई और वहाँ से उसको मार दिया गया है। साथ में बेंच ने ये भी कहा कि ट्रायल कोर्ट ने प्रदीप शर्मा के खिलाफ जितनी भी उपलब्ध सबूत थे, जो भारी उपलब्ध सबूत थे, उन सभी को नज़रअंदाज भी कर दिया था। हाईकोर्ट ने यहाँ पे ये भी कहा था कि लखन भैया जो था वो खुद उसके ऊपर भी 10 मामले जो हैं वो यहाँ पे चल रहे हैं, लेकिन इसके बाद भी जो आरोपी है उसे मारने का आपको लाइसेंस नहीं मिल जाता है।
पुलिस इस तरह के काम नहीं कर सकती है। उन्होंने कहा कि कानून का शासन बनाए रखने के बजाय पुलिस ने क्या किया कि पुलिस ने अपने पद का, अपनी वर्दी का यहाँ पे गलत इस्तेमाल किया है और इस तरह से चलते हुए उन्होंने राम नारायण की जो लखन भैया था उसकी बेरहमी से उस दिन हत्या कर दी थी। 5 गोलियां करीबन उसको मारी गई थी। तो ये यहाँ पे फाइनल जो जजमेंट था वो सामने आता है। और इसके साथ बेंच ने ये भी कहा कि 2011 में जो अ-, अनिल भेड़ा था जिसकी बेरहमी से हत्या कर दी गई थी, जो कि अपनी गवाही देने के लिए कुछ दिन बाद जाने वाले थे और उनको मार दिया गया था, उस पर भी यहाँ पे उनकी भीषण मौत पर भी दुख व्यक्त किया हाईकोर्ट ने, दुख जताया और कहा कि ये शर्मनाक था और ये न्याय का मजाक था, ये जस्टिस को इन्होंने मजाक बना के रख दिया है और उम्मीद है कि भेड़ा के जो दोषी हैं उन्हें भी सज़ा दी जाएगी। तो इस तरह से ये जो मामला जो 2006 से शुरू हुआ, फाइनली 2024 में जाके उसका जजमेंट आता है। lakhan bhaiya fake encounter case लगातार चलता रहा। इस बीच में प्रदीप शर्मा को अरेस्ट भी किया गया, लेकिन दूसरे केसेस में, एक बार एंटीलिया टेरर थ्रेट केस में उनको, उनके नाम पे जो, अ, एफ I R थी वो की गई थी। उसके बाद वो चार्जशीट में एन आई ए ने नाम दर्ज किया था। अंडरवर्ल्ड गैंगस्टर्स के साथ में संलिप्तता थी उनकी, उनके साथ में करीबियाँ थी, उसके लिए भी उनको सामने उनका नाम आया था, डिसमिस किया गया था उन्हें उनकी पोस्ट से, उनकी सर्विस से। लेकिन फाइनली अब यहाँ पे क्या हुआ है कि उन्हें उम्र कैद की सज़ा दे दी गई है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा एपिसोड प्रदीप शर्मा के ऊपर, Encounter Specialist प्रदीप शर्मा, जिनके नाम पर 112 एनकाउंटर दर्ज हैं, लेकिन साथ में अब उन्हें उम्र कैद भी हो गई है एक फर्जी एनकाउंटर के केस में। आपको ये बता दें कि अब तक, ab tak chhappan जो मूवी थी उसमें नाना पाटेकर ने एक तरह से कहा जाता है उनसे इंस्पायर था, प्रदीप शर्मा से इंस्पायर था नाना पाटेकर का रोल। उसके बाद बॉबी देओल की एक मूवी आई, अ, नेटफ्लिक्स पर एक फिल्म आई class of 83, उसमें भी जो रोल था उसमें भी प्रदीप शर्मा का रोल दिखाया जाता है, उनकी लाइफ से इंस्पायर्ड है। लेकिन ये बात साफ है जो अदालत ने कही है कि कभी भी अपनी वर्दी का गलत इस्तेमाल आपको नहीं करना चाहिए, और पुलिस ने इस तरह का ये जो, अ, वर्दी का गलत इस्तेमाल किया है, ये एक तरह से जस्टिस का उन्होंने मजाक बना के रख दिया। तो ये आज का एपिसोड तो आपको इसके बारे में हमने बता दिया है, सारी जानकारी जितनी अवेलेबल है। और प्रदीप शर्मा के बारे में एपिसोड इसलिए भी ज़रूरी है कि आपको पता चलता है कि किस तरह से आगे जाके ये जो, अ, आप किसी पोस्ट पर जब जाते हैं तो आपको क्या चीज़ें नहीं करनी है। आपको अपनी, अगर आप किसी पोस्ट पे हैं तो अपनी वर्दी का ध्यान रखना है, अपने देश का, नेशनल सिक्योरिटी का ध्यान रखना है। कभी भी अपराधियों के साथ में आपकी संलिप्तता नहीं होनी चाहिए और फ़र्ज़ी एनकाउंटर गलत है और बहुत गलत है। इस तरह की चीज़ें समाज में, देश में, हमारी फोर्सेस के बीच में नहीं होनी चाहिए। तो ये था आज का एपिसोड, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा आज का एपिसोड। अब आपके कुछ सवाल जो हमने पिछले जो एपिसोड्स हैं उनमें से लिए हैं तो उन पर बात कर लेते हैं। कुछ आपकी जो राय है, आपकी जो बातें आपने कही हैं उनके ऊपर बात कर लेते हैं। तो कुछ आपके जो कमेंट्स टीम ने सिलेक्ट किए हैं उन पर बात कर लेते हैं। मनोज महाजन जी का एक कमेंट आया है कि can you do a detail video on Masood Azhar.
मनोज जी बिल्कुल मसूद अज़हर पर भी वीडियो लाएंगे और बाकी और लोगों पर भी, और ऐसे कई सारे टॉपिक्स हैं, कई ऐसे टेररिस्ट हैं जिनके ऊपर वीडियो बनाएंगे, उनके जो आतंकी हमले हैं उनके ऊपर ही वीडियो बनाने हैं। बाकी और लोगों का कुछ का इसी में कमेंट है जो मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे कि छब्बीस ग्यारह हमले के लिए भी कमेंट लोगों ने किया है कि गेमिंग विद निंजा करके एक चैनल है, उन्होंने कहा है कि छब्बीस ग्यारह और दो आ, जो नाइन इलेवन था उसके ऊपर ही वीडियो बनाइए। तो बस इन टॉपिक्स के ऊपर ही वीडियो आपके लिए आने वाला है। अभिषेक खरेलिया जी ने कमेंट किया है कि पार्लियामेंट अटैक पर भी सर एक वीडियो बनाइए, वो भी आने वाला है। पार्लियामेंट अटैक बहुत एक तरह से लिस्ट में जो हमारी लिस्ट है वीडियो की उसमें बहुत ऊपर है अभी, तो जल्दी से जल्दी वीडियो भी आ सकता है आपके लिए। एक और कमेंट था हमारे वीडियो पे जो बुरहान वानी का एक वीडियो था, तो उस पर एक कमेंट है कि सर आपने टेररिस्ट नहीं बोला है बुरहान वानी को। इसके बारे में बताना आ, मैं बता दूं आपको कि टेररिस्ट बुरहान वानी है, था और रहेगा हमेशा। और ये जो चीज़ है ये इस तरह से है कि वीडियो में अगर आप सुनेंगे ध्यान से तो पहले के दो मिनट तीन मिनट में ही शायद हमने ये वर्ड जो टेररिस्ट है वो उसके लिए यूज़ कर दिया है, क्योंकि वो एक टेररिस्ट था। तो ये एक और कमेंट था। इसके साथ में एक और कमेंट है सोनू शर्मा जी का कि सर आपकी स्टोरी आप ही स्टोरी आप ही सुनाया करिए, बाकी दूसरों से स्टोरी पता चले तो मज़ा नहीं आता। सोनू शर्मा जी बिल्कुल आपको स्टोरी सुना रहे हैं और सुनाते रहेंगे हमेशा। एक और कमेंट है आदित्य पंसुरिया जी का, जिन्होंने जिन्होंने कहा, एक लंबा उन्होंने कमेंट लिखा है। ये इनका कहना है कि अब्दुल लतीफ़ जो आपने मेंशन किया था पिछले वीडियो में, यानी कि ये कंधार हाईजैक वाले वीडियो की बात कर रहे हैं, तो कंधार हाईजैक का ये जो वीडियो था उसमें अब्दुल लतीफ़ जो मेंशन किया था वो मुंबई का अब्दुल लतीफ़ आपने बताया है, जबकि अहमदाबाद का एक गैंगस्टर हुआ करता है। तो बिल्कुल आपका कहना सही है आदित्य पंसुरिया जी, एक अब्दुल लतीफ़ जो गैंगस्टर था वो गुजरात का भी हुआ करता था, जो कि बहुत ज़्यादा उसके ऊपर एक मूवी बनी है रईस शाहरुख खान की। लेकिन जिस अब्दुल लतीफ़ मोमिन की, अब्दुल लतीफ़ आदम मोमिन की हम बात कर रहे हैं, वो एक टेररिस्ट था जो कि मुंबई का रहने वाला था, जो कि यहाँ पे गया था और इन लोगों के साथ में उसने कंधार की जो पांच हाईजैकर्स थे उनके साथ में प्लानिंग की थी। तो ये एक दूसरा एक और अब्दुल लतीफ़ मोमिन है जिसकी हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो दोनों डिफरेंट हैं। साथ में और जो कमेंट है वो ये है कि प्रवीण चौबे जी, धन्यवाद प्रवीण चौबे जी, आपका कमेंट है, आप ही आपका ही इंतज़ार रहता है। बिल्कुल हमें भी यही इंतज़ार रहता है कि आपके लिए स्टोरीज़ लेके आएँ, ऐसी ऐसी कहानी आपको सुनाएं जो आपने ना सुनी हो। तो काफ़ी अच्छे आपके कमेंट्स आ रहे हैं। एक और कमेंट है यशु बिसेन जी का, जिन्होंने कहा है कि एक रिक्वेस्ट है आपसे कि डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कर दीजिए पीडीएफ का, आर्टिकल 370 का। तो बिल्कुल आपको डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कर दिया जाएगा, आप मुझसे मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स पर जुड़ सकते हैं। और आपको कभी भी, आप लोगों को भी किसी भी एपिसोड से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन, कोई क्वेरी है, कुछ पूछता पूछना है तो आप यहाँ पे मुझसे मेरे सोशल मीडिया हैंडल पर कभी भी पूछ सकते हैं। कोई भी पीडीएफ आपको अगर चाहिए तो वो भी आप ले सकते हैं।
तो आज फ़िलहाल इतने ही कमेंट्स हम लोगों ने यहाँ पे शॉर्टलिस्ट किए हैं। तो इसके बाद अब इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आप जाके अपना कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, उन पर भी आपसे बात की जाएगी, आपके सवालों के जवाब दिए जाएंगे, बातचीत करते रहेंगे। सिलसिला आज से शुरू हुआ है। तो अब मिलेंगे अगले एपिसोड में। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके एक और ज़रूर काम कीजिएगा कि यहाँ पे जो आपका आ, सारे लिंक्स हैं उसमें यूपीएससी के जो कोर्सेज़ हैं उनको एक बार जाके ज़रूर देखिएगा। आपके पहचान में आपके भाई बहन कोई भी UPSC CSE की अगर तैयारी कर रहे हैं, आईपीएस आईएएस बनना चाहते हैं, studyiq बहुत अच्छे कोर्सेज लेकर आया है, एक बार जाके ज़रूर देखें। VJLIVE आपका कोड है, बस ये ध्यान रखिएगा, VJLIVE आपको वहाँ पे लगाना है, बड़ा discount पाएंगे, अपनी तैयारी को मजबूत बनाएंगे। तो अब मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।